नमस्कार, शुभ संध्या। संस्कृत विद्यार्थियों के लिए एक और खुशखबरी है। अगर किसी विद्यार्थी ने संस्कृत के माध्यम से आचार्य, शास्त्री, कर्मकांड आदि कर चुका है तो वो भारतीय सेना में अपना एक अच्छा सा करियर बना सकता है। चलिए अभी जानते हैं इसका एज लिमिटेशन क्या है, क्या है ये पोस्ट, इसके लिए हमें कितना फिजिकल फिटनेस रहना चाहिए, इसका लिए Educational Qualification क्या है और साथ में इस फॉर्म को हम कैसे आवेदन करें। इन सभी चीज़ों को जानने के लिए आप वीडियो को आखिर तक देखें। अगर हमारा वीडियो अच्छा लगे तो हमारे वीडियो को लाइक करें। तो पहले जानते हैं ये जो पोस्ट है वो क्या है और इसके लिए कब सूचना आया था। तो इस साल की 6 तारीख को भारतीय सेना की तरफ से एक सूचना आया था जिसमें यही कहा गया है जेसीओ आरटी के लिए लोग 11 जनवरी 2021 से लेकर 9 फरवरी 2021 तक, अर्थात लगभग एक महीने तक आवेदन कर सकते हैं। तो पहले ये जानते हैं ये जेसीओ और आरटी क्या है। तो जेसीओ का मतलब यही होता है कि जूनियर कमिश्नर ऑफिसर और आरटी का मतलब यही है कि Religious Teacher. तो जेसीओ का मतलब यही कहा गया है कि Junior Commissioned Officer, अर्थात जो भी संस्कृत के विद्यार्थी हैं उन विद्यार्थियों को भारतीय सेना में एक ऑफिसर के रूप में दाखिल दिया जाएगा। और ये आरटी का मतलब है कि धर्म शिक्षक, संस्कृत के जो भी विद्यार्थी हैं उन विद्यार्थियों को धर्म शिक्षक के रूप में भारतीय सेना में ऑफिसर के रूप में दाखिल दिया जाएगा। तो चलिए अभी देखते हैं इसके लिए इस साल कितना पोस्ट निकला है। तो लगभग इस साल आ, संस्कृत के विद्यार्थियों के लिए 118 पोस्ट निकला है। जो भी संस्कृत के विद्यार्थी होते हैं उन्हें आखिर में पंडित के नाम से बुलाया जाता है, इसीलिए इस पंडित की पोस्ट के लिए इस साल लगभग 118 पोस्ट निकला है। तो आगे देखते हैं उन लोगों को, अर्थात जो भी धर्म शिक्षक के रूप में भारतीय सेना में एक ऑफिसर के रूप में दाखिल होता है उनका भारतीय सेना में क्या काम होता है। ज़्यादातर हम यही सोचते हैं कि भारतीय सेना में अगर हम जाते हैं तो युद्ध करना पड़ेगा या फिर कुछ और काम करना पड़ेगा, पर भारतीय सेना में जो Religious Teacher धर्म शिक्षक के रूप में दाखिल होते हैं उनका क्या काम है इसके बारे में अभी हम जानते हैं। जो भी धर्म शिक्षक भारतीय सेना में जाता है वो यहाँ पर, वहाँ पर जो भी धार्मिक अनुष्ठान है वहाँ पर हवन या फिर जो भी धार्मिक कार्य होता है, धार्मिक प्रवचन देना, यही सब, यही सब काम करता है। और साथ में जो भी बीमारग्रस्त हैं सैनिक में या फिर रोगाग्रस्त है उन जैसे सैनिकों को धार्मिक उपदेश देता है।
सजा भुगतने वाले जो सैनिक होते हैं उन सैनिकों को भी वो उपदेश वगैरह देता है, जिसके माध्यम से वो अच्छे मार्ग पर आ सकते हैं। युवा जो और साथ में जो किशोर अवस्था में जो भी सैनिक भारतीय सेना में दाखिल होते हैं उनको भी अच्छा उपदेश देता है और साथ में उनको सही मार्ग भी दिखाता है। तो साथ में जो भी वहाँ पर सेना के जो अलग-अलग बेस होता है वहाँ पर जो, जो भी धार्मिक अनुष्ठान है उसका देखभाल करना, वहाँ पर अनुष्ठान वगैरह करना और सेना के बेस में रहने वाले सेना अधिकारियों की परिवार कल्याण के लिए जो भी हवन पूजा इत्यादि करना पड़ता है वो सारे काम एक धर्म शिक्षक के माध्यम से ही किया जाता है। तो इसके लिए यही कहा गया है कि अगर आपने आचार्य, बीए, शास्त्री, एमए ये सब कर चुके हैं और साथ में आपके पास कर्मकांड का भी एक प्रमाण पत्र है तो आप इसके लिए अभी आवेदन कर सकते हैं। तो अभी आगे देखते हैं तो इसके लिए एज लिमिटेशन क्या है, कितने साल से कितने साल तक विद्यार्थी इस पदवी के लिए आवेदन कर सकते हैं। तो इसके लिए आयु सीमा जो है तो वो यही कहा गया है कि इसके लिए विद्यार्थी अगर 25 साल से ज़्यादा है या फिर 34 साल से कम उम्र का है, अगर कोई विद्यार्थी 25 साल से ज़्यादा उम्र का है या फिर 34 साल से कम उम्र का है तो वही विद्यार्थी इस पदवी के लिए आवेदन कर, कर सकता है। इसके लिए भी कुछ एज लिमिटेशन भी बता दिया गया है कि अगर कोई विद्यार्थी एक क्या बताया गया, एक अक्टूबर उन्नीस सौ सतासी से लेकर अगर 30 सितंबर उन्नीस सौ छियानवे तक बीच में आने वाले विद्यार्थी, ये दो आ, साल और महीने दिनांक निर्धारण कर दिया गया है। अगर कोई विद्यार्थी एक अक्टूबर उन्नीस सौ सतासी में पैदा हुआ है और उसके साथ अगर कोई विद्यार्थी 30 सितंबर उन्नीस सौ छियानवे में, इन दो सालों के अंतर्गत आने वाले जो भी विद्यार्थी हैं वो सभी विद्यार्थी इस फॉर्म को आवेदन कर सकते हैं। साथ में ये जो डेट दो भी जो दिनांक दो यहाँ पर मेंशन किया गया है वो दो दिनांक में भी पैदा होने वाले बच्चे, जन्म लेने वाले बच्चे आवेदन कर सकते हैं। तो ज़्यादा से ज़्यादा बड़ी बात यही है कि जो 25 साल से 25 एज यहाँ पर बताया गया है, जो, जो कि क्या है, 25 साल से 34 साल तक जो भी विद्यार्थी हैं वही लोग यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं। तो आगे देखते हैं इसके लिए हमारा Educational Qualification क्या होना चाहिए। तो इसके लिए Educational Qualification में यही बताया गया है, अगर आपने संस्कृत के माध्यम से अगर आचार्य कर चुके हैं या फिर एमए किए हैं संस्कृत के माध्यम से, शास्त्री किए हैं या फिर उसके समकक्ष जो बीए होता है अगर उसको भी आपने कंप्लीट कर चुके हैं और साथ में अगर आपके पास डिप्लोमा का कर्मकांड का एक अगर प्रमाण पत्र है तो आप इसके लिए, इस पदवी के लिए अभी आवेदन कर सकते हैं।
फिर से एक बार बोलना चाहता हूँ, अगर आप यूजीसी के अगर आप किसी भी यूनिवर्सिटी से अगर करते हैं तो उसको मान्य नहीं माना जाएगा। अगर आप जिस यूनिवर्सिटी से यूनिवर्सिटी से करते हैं, अगर वो यूजीसी से मान्यता प्राप्त है तभी जाकर आपके सर्टिफिकेट को मान्य माना जाएगा। अगर यूजीसी से प्रमाण पत्र मिलने वाली यूनिवर्सिटी से अगर आप आचार्य, शास्त्री और साथ में एक साल का अगर डिप्लोमा का कोर्स आपके पास है तो आप इस पदवी के लिए आवेदन कर सकते हैं। तो आगे देखते हैं। तो पहली चीज़ तो यही है कि बच्चों को एक ऑफिसर के रूप में दाखिल दिया जाता है। दूसरी चीज़ बड़ी बात यही है कि यहाँ पर 25 साल से 34 साल तक लोगों को यहाँ पर लिया जाता है। और तीसरी बात यही है कि संस्कृत में जो भी विद्यार्थी आचार्य या फिर एमए उसके साथ शास्त्री या फिर बीए कर रहा है, उन्हीं विद्यार्थियों को ही यहाँ पर नौकरी मिलेगा। तो आगे देखते हैं, इसके लिए जो चयन प्रक्रिया होती है वो चयन प्रक्रिया किस तरह का होता है। तो पहला चरण होता है फिजिकल फिटनेस आपका देखा जाता है। दूसरा चरण जो है वो रिटर्न एग्जाम होता है और रिटर्न एग्जाम कुल 200 मार्क का होता है, इसके बारे में भी जानते हैं। और आखिर में तीसरा चरण होता है इंटरव्यू, साक्षात्कार। तो जब भी हम देखते हैं भारतीय सेना में चाहे कोई ऑफिसर हो, ऑफिसर हो या फिर कोई सोल्जर हो, जिसको भी दाखिल दिया जाता है उसका पहले मेडिकल और फिजिकल फिटनेस को चेक किया जाता है। तो इसके लिए पहले चरण में आपका फिजिकल फिटनेस चेक किया जाएगा। अगर आप फिजिकली फिट हैं तो फिर आगे आप जाकर रिटर्न एग्जाम में बैठ सकते हैं। अगर आप रिटर्न एग्जाम में भी पास करते हैं तभी जाकर आप तीसरे चरण में इंटरव्यू में बैठ सकते हैं। तो पहले हम अभी जानते हैं ये फिजिकल फिटनेस के लिए हमें कितना फिट रहना चाहिए और इसके लिए हमें क्या करना चाहिए। तो फिजिकल फिटनेस के लिए सबसे बड़ी बात तो ये है कि जो रनिंग है, जो दौड़ना है, वो लगभग 1600 मीटर दौड़ना है और वो भी सिर्फ 8 मिनट के अंदर। ज़्यादातर हम देखते हैं जो 1600 मीटर रनिंग होती है जो दूसरे नौकरी के लिए सेना में, वो 5 या 4 मिनट का समय दिया जाता है। पर जो जेसीओ आरटी धर्म शिक्षकों, धर्म शिक्षक के लिए जो पोस्ट है उसके लिए 1600 मीटर है, तय है, पर वो 1600 मीटर को आपको कम से कम, कम से कम का मतलब ज़्यादा से ज़्यादा 8 मिनट के अंदर ही कंप्लीट करना पड़ेगा। अगर कम से उससे भी कम समय में आप अगर उस रनिंग को कंप्लीट करते हैं तो आपको बोनस मार्क मिल सकता है, पर वो आपके चयन प्रक्रिया में मान्य नहीं माना जाएगा। दूसरी चीज क्या है, 160 सेंटीमीटर आपका हाइट होना चाहिए। दूसरी बात यह है कि पहली तो ये चीज है कि 1600 मीटर आपको दौड़ना पड़ेगा 8 मिनट के अंदर। दूसरी चीज आपका यही चेक किया जाएगा, अगर आप हाइट में अगर 160 सेंटीमीटर से ज्यादा नहीं है तो आपको भी मान्य नहीं माना जाएगा। तीसरी चीज ये है कि आपका वजन कुछ 50 किलो से ज्यादा होना चाहिए। अगर 50 किलो से अगर आपका वजन कम है तो आपको भी पहली चरण प्रक्रिया से निकाल दिया जाएगा। तो फिर से एक बार दोहराना चाहता हूँ, जो फिजिकल फिटनेस में क्या है, 1600 मीटर का रनिंग है जो आपको लगभग 8 मिनट के अंदर कंप्लीट करना पड़ेगा। आपकी हाइट लिमिट है 160 सेंटीमीटर, आपकी वेट है 50 केजी से ज़्यादा। तो इसके लिए भी थोड़ा जो दूसरे कैटेगरी के लोग होते हैं उनके लिए भी थोड़ा संरक्षण करा किया गया है। जो सामान्य वर्ग के होते हैं उनके लिए 160 होती है। यहाँ पर सामान्य वर्ग का मतलब यही है कि जो पूरे भारत में रहने वाले सारे वर्ग के, वो चाहे जनरल, एससी, एसटी, ओबीसी, इन सारे वर्गों को, वर्ग के लोगों को सामान्य वर्ग ही माना जाता है। और जो बाकी दूसरे एरिया से बिलोंग करते हैं जैसे गोरखा, लद्दाखी और अंडमान निकोबार द्वीप समूह में रहने वाले लोगों को दूसरे कैटेगरी का माना जाता है। अगर कोई बच्चा अगर गोरखा और लद्दाखी क्षेत्र से बिलोंग करता है तो उसके लिए 157 सेंटीमीटर है, और अगर कोई अंडमान निकोबार द्वीप समूह से अगर वो बिलोंग करता है तो उसके लिए 155 माना गया है। जो छाती होनी चाहिए चौड़ाई उसका 77 होना चाहिए, और वजन जो है वो सामान्य वर्ग और लद्दाखी लद्दाखी के से एरिया से बिलोंग करने वाले लोगों के लिए 50 होना चाहिए। और साथ में शारीरिक रूप से कितना फिटनेस यहाँ पर बताया गया है, जो भी सामान्य वर्ग की जितने भी सारे विद्यार्थी हैं उन सभी विद्यार्थियों के लिए 1600 मीटर की दौड़ दौड़ना पड़ेगा, वो भी 8 मिनट के अंदर। जो दूसरे कैटेगरी के लोग हैं उनके लिए थोड़ा ज़्यादा समय दिया गया है। तो आगे देखते हैं इसके लिए रिटर्न एग्जाम दूसरे चरण में क्या-क्या चीज़ है। जो रिटर्न एग्जाम होती है वो वहाँ पर कुल दो पेपर होता है, पेपर वन और पेपर टू। जो पेपर वन होता है वो सामान्य ज्ञान होती है, और जो पेपर टू होता है वो आपके सब्जेक्ट के अनुसार होती है। आपका अगर संस्कृत से रिलेटेड है तो आपके लिए सब्जेक्ट संस्कृत के माध्यम से ही पूछा जाएगा, संस्कृत के ग्रंथों के अंतर्गत से ही यहाँ पर सवाल पूछा जाएगा। तो देखते हैं आ, कि इस एग्जाम में पेपर वन में कुल 50 प्रश्न आते हैं। हर एक प्रश्न का अंक होता है दो मार्क का, अर्थात कुल 100 मार्क का यहाँ पर प्रश्न आता है। तो हर एक गलत जवाब के लिए आपका 0.5 मार्क यहाँ से काट दिया जाता है। इसका यही मतलब होता है कि अगर आपका चार सवाल गलत हो गया तो यहाँ से आपका एक मार्क अपने आप ही कट जाएगा। तो इस एग्जाम में फोर्टी परसेंट जो है क्वालिफाई लिया गया है। अगर आप फोर्टी परसेंट से कम मार्क लाते हैं तो आप इस एग्जाम के लिए आ, दूसरे पेपर आपका जो है वो चेक नहीं किया जाएगा। पेपर वन और पेपर टू है, अगर आपका पेपर वन में फोर्टी परसेंट से ज़्यादा मार्क नहीं लाते हैं तो आपका रिटर्न एग्जाम जो है, जो पेपर टू है उसका चेक नहीं किया जाएगा। तो पेपर टू में क्या है, तो पेपर टू में यही कहा गया है कि यहाँ पर भी कुछ सौ मार्क का पेपर होता है। यहाँ पर कुल पचास प्रश्न होता है और हर एक प्रश्न का दो मार्क होता है। तो यहाँ पर भी यही नियम है कि हर चार गलत सवाल के लिए एक मार्क आपका कट जाएगा, अर्थात एक गलत जवाब के लिए आपका जीरो पॉइंट फाइव मार्क काट दिया जाएगा। तो ये जो पेपर टू है वो आपके शास्त्र से रिलेटेड है, संस्कृत के ग्रंथ से रिलेटेड है, संस्कृत के साहित्य से रिलेटेड है, संस्कृत व्याकरण से ये रिलेटेड है। तो यहाँ पर भी अगर आप 40 परसेंट से ज़्यादा नंबर नहीं लाते हैं तो आपको क्वालिफाई नहीं माना जाएगा। तो इसके लिए आगे आपको इंटरव्यू में आप नहीं बैठ सकते हैं। तो फिर से एक बार दोहराना चाहता हूँ, पेपर वन और पेपर टू दो पेपर होता है। अगर पेपर वन में अगर आपका 40 परसेंट से ज़्यादा नंबर नहीं आता है तो आपका पेपर टू नहीं चेक किया जाएगा। अगर आपका पेपर टू में 40 परसेंट आता है तो आपको आगे इंटरव्यू के लिए भेज भेज दिया जाता है। तो आगे देखते हैं इसके एग्जाम के बारे में थोड़ा विस्तृत रूप में। तो एक नंबर पे यहाँ पर यही कहा गया है, जो पेपर वन है वो सामान्य ज्ञान से रिलेटेड है और ये पेपर सभी के लिए समान है। अगर यहाँ पर अगर आप 40 परसेंट से ज़्यादा नहीं लाते हैं तो आपको क्वालिफाई नहीं माना जाएगा और साथ साथ में आपका जो दूसरा पेपर है उस पेपर को भी आपका चेक नहीं किया जाएगा। अगर आप पेपर टू में भी अगर आप 40 परसेंट से ज़्यादा नंबर नहीं लाते हैं तो आपको क्वालिफाई नहीं माना जाएगा, आपको इंटरव्यू के लिए नोटिस नहीं आएगा। इसीलिए आपको दोनों पेपर में क्वालिफाई करना चाहिए, तभी जाकर आपका वैध माना जाएगा। आपका पेपर वन का मार्क इंटरव्यू में मान्य नहीं रखता है और पेपर वन और फिजिकल फिटनेस का मार्क जो चयन प्रक्रिया में मान्य नहीं माना जाता है। ये सिर्फ और सिर्फ क्वालिफिकेशन चीज है। आगे नंबर टू में यही कहा गया है, अगर कोई विद्यार्थी नंबर टू में यही कहा गया है कि अगर कोई विद्यार्थी क्या किया है, आ, चयन प्रक्रिया से आ गया और उसका चयन साक्षात्कार के लिए हो गया तो उसको जो प्रशिक्षण केंद्र है आर्मी का वहां पर बेंगलुरु या फिर वाराणसी जाना पड़ेगा। तो आगे यही कहा गया है कि अगर आपने लिखित परीक्षा में अगर क्वालिफाई नहीं करते हैं तो आपको साक्षात्कार में नहीं मिलेगा सुजोग। और साथ में ये भी कहा गया है कि जो भी अभ्यर्थी होते हैं, जो भी विद्यार्थी होते हैं, अगर वो साक्षात्कार में भी अगर वो जाते हैं वहाँ पर भी सौ मार्क का कुछ सवाल पूछा जाता है, वहाँ पर भी आपको कम से कम फिफ्टी परसेंट ही लाना पड़ेगा। अगर आप फिफ्टी परसेंट से कम लाते हैं तो आपको वहाँ पर आ, मान्य नहीं माना जाएगा, आप।
आगे से आपका जो चयन प्रक्रिया से आपका नाम कट जाएगा। कम से कम आपको साक्षात्कार में 50% से ज़्यादा नंबर लाना ही पड़ेगा। और जो मेरिट लिस्ट आता है वो आपके सेकंड पेपर और साथ में जो साक्षात्कार के नंबर है उसी के हिसाब से ही आपका मेरिट लिस्ट निकलता है। यहाँ पर बस फिजिकल फिटनेस एक क्वालिफाई है और साथ में पेपर वन भी सिर्फ क्वालिफाई है। अगर आपके करियर बनाना है, अगर आपको जो दाखिल दिया जाएगा उसके लिए आपका पेपर टू और साथ में इंटरव्यू का मार्क को ही मान्य माना जाएगा। तो आगे देखते हैं, तो इस फॉर्म को हम कैसे आवेदन करें। तो इसके लिए आप गूगल में ज्वाइन Indian Army ऐसा सर्च कर सकते हैं। जैसे ही आप वहां पर गूगल में सर्च करते हैं ज्वाइन Indian Army, तो Indian Army का जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो कुछ इस तरह खुल जाता है। तो यहाँ पर एक नंबर लिखा गया है, उस नंबर को आप इस बॉक्स में लिख सकते हैं, जिसके बाद आप जो ज्वाइन Indian Army है, Indian Army में प्रवेश करने की ऑफिशियल आईडी में प्रवेश कर सकते हैं। तो जेसीओ या फिर धर्म शिक्षक के नियुक्ति के लिए वहाँ पर क्या है कि एक ग्रीन कलर का जगह है जहाँ पर ये सब लिखा गया है। इसके आखिर में एक जगह है, ठीक नीचे आप देख सकते हैं जेसीओ और जेसीओ लिखा गया है, उसके ठीक आखिर में लिखा गया है जेसीओ अप्लाई एंड लॉगिन। आप यहाँ पर क्लिक कर सकते हैं। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करते हैं, आप सीधा जेसीओ के लिए पदवी के लिए अप्लाई करने के लिए चले जाते हैं। तो जो भी जेसीओ की पद में नियुक्ति पाता है वो किस तरह अपना सैलरी पाता है, किस तरह अपना वहाँ पर करियर बनाता है, इसके बारे में भी जानते हैं। पर इस फॉर्म को आवेदन करने के लिए हमारे पास क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स होना चाहिए, इसके बारे में भी थोड़ा बहुत हम जान लेते हैं। जो भी विद्यार्थी इसके लिए आवेदन करता है वो विद्यार्थी पहले से कहे गए आचार्य, शास्त्री या फिर बीए से किसी भी विश्वविद्यालय से मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से अपना डिग्री हासिल करना डिग्री हासिल करना चाहिए। साथ में अपना चरित्र प्रमाण पत्र पत्र भी रहना चाहिए। मैट्रिकुलेशन अर्थात जो मैट्रिक का 10th class का सर्टिफिकेट भी है वो भी रहना चाहिए। व्यक्तिगत प्रमाण पत्र जिसे हम बोल सकते हैं वोटर आईडी, आधार आईडी, ये सब भी रहना चाहिए। आवासीय प्रमाण पत्र, रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट भी रहना चाहिए। वैध ईमेल आईडी, एक ईमेल आईडी जो कि वेरीफाई होना चाहिए, एक ईमेल आईडी भी होना चाहिए, व्यक्तिगत ईमेल आईडी, और अपना एक पर्सनल फ़ोन नंबर भी होना चाहिए। अगर ये सारे डॉक्यूमेंट्स आपके पास अवेलेबल है तो आप इस पदवी के लिए आवेदन कर सकते हैं। फिर से एक बार बोलना चाहता हूं, किसी भी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से आपके पास आचार्य, शास्त्री या फिर कर्मकांड का एक प्रमाण पत्र होना चाहिए, मैट्रिकुलेशन 10th class का एक सर्टिफिकेट होना चाहिए, व्यक्तिगत जैसे कि हम बोल सकते हैं ईमेल आईडी, व्यक्तिगत एक ईमेल आईडी होनी चाहिए जो कि वेरीफाई होगा, और साथ में अपना एक पर्सनल मोबाइल नंबर भी होना चाहिए, और साथ में आ, जो आपकी रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट वो भी आपके पास होना चाहिए, तभी जाकर आप इस पदवी के लिए आवेदन कर सकते हैं। तो अभी देखते हैं, जो भी जेसीओ के पद में अपना करियर शुरू करता है तो सबसे पहले उसे कौन सी पोस्ट में नियुक्ति दिया जाता है। जो भी बच्चा या फिर जो भी विद्यार्थी जेसीओ के रूप में भारतीय सेना में प्रवेश करता है, सबसे पहले उसे नायब सूबेदार के रूप में दाखिल दिया जाता है और उसके बाद उसका प्रमोशन होकर सूबेदार के रूप में वो पोस्टिंग हो जाता है और फिर आगे जाकर सूबेदार मेजर के रूप में वो अपना करियर भारतीय सेना में बनाता है। तो ये था हमारा आज का टॉपिक, भारतीय सेना में संस्कृत विद्यार्थियों के लिए आ, कैसी एक अच्छा भविष्य है, इसके बारे में हम यहाँ पर बताए थे। हम आशा करते हैं ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो हमारा अच्छा लगा है तो हमारे वीडियो को लाइक कीजिए और यहाँ पर हम रुकते हैं, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक रहता हूँ, जयतु संस्कृतम जयतु भारतम। धन्यवाद।